अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया सब्सक्राइब करें। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक, कमेंट और शेयर करें। धन्यवाद। Dear students, today is the topic is prepositions. तो आज अपने प्रीपोजिशंस बिल्कुल आसान तरीके से समझेंगे। ये चित्र आपको दिखाई दे रहा होगा, देख लीजिए देख लीजिए। सबसे पहले अपने इसको देख लेते हैं कौन कौन सी प्रीपोजिशंस अपने करेंगे। Under, over, in, on, in front of, behind, next to, on, under, next to, in front of, behind, between, around और थ्रो। ठीक है, ये अपने इतनी प्रीपोजिशंस हैं जो अपने करने वाले हैं। कम से कम पंद्रह सोलह प्रीपोजिशंस अपनी इस लेसन के अंदर हो जाएंगी, तो आपने ध्यानपूर्वक देखना है। देखिए ये क्या है, ये एक बॉक्स है और ये एक माउस है। ठीक है, आपको समझाने के लिए सिर्फ प्रयास किया है। तो ये देख ली लीजिए अंडर, सबसे पहले अंडर, अंडर किस आ, किसके लिए यूज होता है? जब ये देखिए ये बॉक्स है और ये माउस है अपना, तो माउस इसके नीचे आ गया है, तो कोई भी चीज़ जब किसी के नीचे आ जाएगी तो अंडर, तो किसका प्रयोग करेंगे? अपने अंडर का प्रयोग करेंगे। अब देखिए ये बॉक्स है दूसरे नंबर में, और अपने किसका प्रयोग कर रहे हैं? ओवर का। ये बॉक्स है, ये माउस है, और माउस इसके बॉक्स के ऊपर खड़ा है, तो इसलिए अपने ओवर का प्रयोग करेंगे। अब देख लीजिए ये बॉक्स है, ये खुला हुआ है, ठीक है, और माउस इसके अंदर चला गया है, तो अपने किसका प्रयोग करेंगे? इन का प्रयोग करेंगे। अब देख लीजिए ये बॉक्स है, ठीक है, ये बॉक्स है और इसके अंदर अपने ऑन का प्रयोग करेंगे और ये ऊपर खड़ा हुआ है। अब देख लीजिए ऑन और ओवर में क्या अंतर है। बच्चे इसके अंदर कंफ्यूज हो रहे होंगे कि ओवर और ऑन के अंदर क्या अंतर है। अब ये देख लीजिए ये हवा में है, ठीक है, ये ऊपर, और ये इस पर स्टेबल है, बिल्कुल स्टेबल है, इस पर ये खड़ा हुआ है ऑन द, ठीक है ना, ये हिल नहीं रहा है, स्टेबल है। और ये देखिए ये हवा में है, ओवर द, जंप कर रहा है, ठीक है ना, मतलब जंपिंग इन द एयर है, तो ये इसके लिए ओवर का यूज होगा और इसके लिए ऑन का, जो चीज़ स्टेबल है, जो खड़ी हुई है, उसके लिए ऑन का यूज होगा। ठीक है, अब अब ये देख लीजिए in front of, in front of ये बॉक्स है अपना और ये अपना माउस है, ठीक है, और माउस बिल्कुल बॉक्स के आगे खड़ा हुआ है, ठीक है, आगे खड़ा हुआ है, तो इसका मतलब इन फ्रंट ऑफ हो जाएगा, इन फ्रंट ऑफ आगे खड़ा हुआ है। और ये अपना देख लीजिए ये अपना बॉक्स है, ठीक है, बॉक्स है, behind का प्रयोग कर रहे हैं, तो ये पीछे खड़ा हुआ है, माउस क्या है, पीछे खड़ा हुआ है, तो ये behind, इसके लिए behind का प्रयोग करेंगे। next to, अब देख लीजिए next to, next to ये अपना बॉक्स है, ठीक है, ये अपना बॉक्स है और इसके बिल्कुल आगे कौन खड़ा हुआ है, माउस खड़ा हुआ है। तो इसी तरह से किसी चीज़ से कोई भी आगे, जैसे मान लो क्लास टीचर, आपके क्लास टीचर रोल नंबर बोलते हैं तो बोलते हैं ना next to, ठीक है, नेक्स्ट बोलते हैं ना, तो आगे वाला रोल नंबर, उसका मतलब आगे वाला रोल नंबर उससे। तो ये ये मतलब उसी तरह से next टू का अपने प्रयोग करेंगे इंग्लिश के अंदर। इसका प्रयोग भी आपको बताएँगे, दूर, दूसरे वीडियो में आपको इसका प्रयोग बताएँगे, लेकिन सबसे पहले आपको बेसिक कंडीशन समझने के लिए ये चित्र आपको बनाए हैं। अब देख लीजिए ये ऑन है, ऑन ऑन वैसे आपको समझा दिया, लेकिन स्टेबल चीज़ जो होती है, मान लो एक बॉक्स है, ये चिड़िया इसके ऊपर बैठी है, ये स्टेबल है, ठीक है। अब देख लीजिए अंडर, ठीक है, ये आपको पहला उदाहरण दिया था, ये आपको दूसरा उदाहरण दे रहे हैं। ये बॉक्स है, ठीक है, और ये ये चिड़िया है, ठीक है, और ये क्या है, इसके नीचे आ गई है, ठीक है, तो ये अंडर दब रही है इसके नीचे, तो इसके लिए अंडर का प्रयोग करेंगे। अब next to, next to अपने यहाँ भी कर लिया, ठीक है। अब देख लीजिए ये बॉक्स है, ठीक है, अब इसके आगे ये चिड़िया खड़ी हुई है, ठीक है ना, तो ये देखिए ये next to हो जाएगा। अब देख लीजिए in front of, in front of में ये अपना बॉक्स है और ये चिड़िया खड़ी हुई है, ठीक है, चिड़िया इसके आगे खड़ी हुई है, तो इसके लिए in front of का प्रयोग हो जाएगा। अब behind देख लीजिए, behind का अपने दूसरा उदाहरण देख लेते हैं। Behind मतलब पीछे की साइड, ये बॉक्स है अपना और बॉक्स के जस्ट पीछे ये कौन है, ये चिड़िया है, तो ये उसके लिए behind का प्रयोग करेंगे। कोई भी किसी के पीछे जो चीज़ होती है, ठीक है, behind the wall हो सकता है, दीवार के पीछे, ठीक है, किसी भी चीज़ के पीछे। अब देख लीजिए between, between मतलब दो के बीच, ठीक है, तो ये देख लीजिए dispute between Ram and Shyam, Ram और श्याम के बीच विवाद हुआ, तो ये between, ये देख लीजिए दो चीज़ों के, ये बॉक्स है, ये बॉक्स है, बीच में ये चिड़िया है, ठीक है, तो between के का प्रयोग होगा। around देख लीजिए, around ये देख लीजिए ये एक खंबा है, ठीक है, और इसके चारों तरफ क्या है, इसके चारों तरफ चिड़िया घूम रही है, तो इसके लिए around का प्रयोग हो जाएगा। अब देख लीजिए थ्रो, ठीक है, बीच में से, ठीक है, अब देख लीजिए ये, ये जो ये गत्ता है अपना, अब गत्ते के बीच में से चिड़िया जा रही है, छेद है ना, बीच में से जा रही है, तो इसके लिए थ्रो का प्रयोग होगा। तो इतनी जो प्रीपोजिशंस हैं इसके लिए आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। इसके लिए अपने दूसरा वीडियो भी बनाएंगे जिसके अंदर आपको ये बताएंगे कि कैसे कैसे इनका प्रयोग किया जाता है। तो अगर आपको वीडियो हमारा ये प्रयास अच्छा लगा हो तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।